Hello everyone, welcome to my channel. देखिए मेरे घर की टेरेस पर बना हुआ छोटा सा किचन गार्डन, जिसे मैंने अब सर्दियों की सब्जियों के लिए तैयार कर लिया है और अब हम सर्दियों की सब्जियाँ लगाना शुरू करेंगे। तो आप भी मेरे साथ wintervegetables लगाना स्टार्ट कर सकते हैं। मैं अभी बीज लगाने से लेकर के सब्ज़ी तैयार होकर के हार्वेस्टिंग तक मैंने क्या-क्या इनकी देखभाल करी, क्या खाद डाली, कब क्या किया, सारे अपडेट्स वीडियोस के माध्यम से देती रहूँगी। तो आप भी मेरे साथ जुड़ सकते हैं और wintervegetables लगाना स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले एक झलक देख लेते हैं कि विंटर्स के लिए अपने गार्डन को तैयार करने से पहले जब मैंने रेनी vegetables निकाली, सारी containers को साफ किया, तो मेरे छत पर कितना मेस हो गया था। ये देखिए कितना सारा कूड़ा कचरा निकला है, जितनी भी बेलें ख़राब हो गई थी, जो पौधे ख़राब हो गए थे और जो containers ख़राब हो गए थे, ग्रो बैग्स वगैरह जो फट गए थे, पुराने हो गए थे, वो सारे मैंने खाली किए, सारी मिट्टी को साफ करके containers में दोबारा डाल दिया और सारे पौधे मैंने हटा करके, और उसके बाद मेरा, मेरा ये गार्डन अब सर्दियों के लिए तैयार हुआ है। तो एक बार नए सीज़न की स्टार्टिंग में ऐसा सीन होता ही है, तो इससे डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर किचन गार्डनिंग का शौक़ रखते हैं तो थोड़ा सा काम तो फैलेगा ही, लेकिन अब देखिए ये सब कुछ क्लीन हो चुका है। और अब सब्जियां लगाने से पहले मैंने सारे containers की मिट्टी में थोड़ी-थोड़ी गोबर की खाद डाल करके मिट्टी को तैयार कर लिया है। लगभग आधे से ज़्यादा containers में मैंने ऐसे करके रेडी कर लिया है और बाकी के मैं बाद में कर लूँगी। और देखिए क्योंकि मैं कई सालों से गार्डनिंग कर रही हूँ तो मेरी मिट्टी पुरानी हो चुकी है, लगातार खाद डलती रहती है, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा खाद शुरू में नहीं मिलाती हूँ, थोड़ी सी खाद ही मिलाती हूँ। लेकिन अगर आपकी मिट्टी नहीं है, आप पहली बार गार्डनिंग कर रहे हैं, तो आप 30 से 40% खाद ज़रूर मिलाइए अपनी मिट्टी में। मेरे, मुझे बहुत ज़्यादा मिलाने की ज़रूरत नहीं होती है। मैं जब, अ, नए पौधे लगाती हूँ, मिट्टी तैयार करती हूँ, उस समय मैं थोड़ी सी 5 से 10% खाद मिला लेती हूँ बस। तो कुछ सब्जियों की सीडलिंग तो मैंने कर ली है, जैसे इन तीनों टबों में मैंने पालक के बीज लगाए हैं। इसके अलावा मैंने चौलाई के, जिसे लाल साग भी कहते हैं, उसके बीज लगाए हैं इस वाले कंटेनर में, और धनिया के बीज लगाए हैं। तो इन तीनों सब्जियों के बीज मैंने कैसे लगाए सब कुछ डिटेल में वीडियो मैंने शेयर किया है, आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। और ऊपर आई बटन पर मैं लिंक भी डाल दूंगी। इस कंटेनर में मैंने धनिया की सीडलिंग की है। और इसके अलावा इस तरफ देखेंगे तो इधर मेरे स्ट्रॉबेरीज़ के पौधे भी तैयार हैं, जिसे मैंने एक पौधे से ही कई सारे पौधे मैंने बनाए हैं। और इसे आप रनर्स के, अ, हेल्प से बहुत आसानी से बना सकते हैं। वो भी मैंने अपनी वीडियो में शेयर किया है, आप देख लीजिएगा। और आज हम लोग सीडलिंग करने वाले हैं मटर और मूली के। तो देखिए ये मटर के बीज हैं और ये हैं मूली के बीज।
तो इन दोनों ही सब्जियों के बीज डायरेक्ट लगाए जाते हैं, जहाँ हमें लगाने हैं। पहले से आपको नर्सरी तैयार करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए पहले मटर की सीडलिंग कर लेते हैं। मटर के लिए हम मिट्टी में चार चार पाँच पाँच इंच की दूरी पर लगभग आधा आधा इंच डीप होल्स कर लेंगे और इसमें हम हर होल में दो दो बीज डालेंगे। तो देखिए मेरे जो ये कंटेनर का साइज़ है, ये सत्रह इंच इसकी चौड़ाई है और छब्बीस इंच इसकी लंबाई है। तो इस साइज़ के कंटेनर में मैं आठ जगह मटर के दो दो बीज डालूँगी। तो आप अपने कंटेनर का साइज़ देख लीजिए, चार पाँच इंच की दूरी पर आप मटर के बीज डाल सकते हैं। अगर आप राउंड शेप के जैसे जो प्रॉपर गमले आते हैं उसमें आप बारह इंच के गमले में लगा रहे हैं तो दो से तीन पौधे आप लगाइए। तो देखिए इतने बड़े साइज़ के कंटेनर में मैं दो दो बीज आठ जगह लगा रही हूँ। तो सारे के सारे बीज निकलते भी नहीं हैं। तो इस तरह से आप देख लीजिए आपके कंटेनर का साइज़ कितना है और आपके कंटेनर में कितने पौधे आएँगे। और टमाटर की तरह मटर भी मेरे बंदर छोड़ते तो है नहीं, लेकिन फिर भी मैं लगा लूँगी अब। आ, क्या करें <laughs> मन भी नहीं मानता लगाए बिना। और टमाटर तो मैंने इतने सारे लगाए थे, सारे ही लगभग ख़राब कर दिए हैं, कुछ पौधे बचे हैं बस। तो एक दो कंटेनर में और मैं लगाऊँगी बस टमाटर, नहीं तो मैं नहीं लगाऊँगी ज़्यादा। तो इस तरह से आप इसे मिट्टी से ढक दीजिए और ऊपर से वाटरिंग करिए। और पहली बार जब हम वाटरिंग करेंगे तो अच्छे से हैवी वाटरिंग करेंगे, क्योंकि मोटे मोटे बड़े बड़े बीज होते हैं मटर के, तो अच्छी तरह से फूलने चाहिए वो। और मैं दो कंटेनर्स में इसी तरह से सीडलिंग करूँगी, एक में मैंने आपको दिखा दिया है और दूसरे कंटेनर में भी मैं इसी तरह से करूँगी। और इसके बाद अब हम मूली की सीडलिंग कर लेते हैं। और मूली के लिए आप हमेशा कंटेनर की गहराई का ध्यान रखें, क्योंकि मूली मिट्टी के नीचे बनती है, लंबी होती है। तो मिनिमम 10 इंच की गहराई का कंटेनर आपको मूली के लिए लेना ही होगा और उसकी मिट्टी मूली के लिए हमेशा बहुत भुरभुरी होनी चाहिए। देखिए कितनी हल्की मिट्टी है मेरे कंटेनर्स की। जितनी हल्की, जितनी सॉफ्ट मिट्टी होगी उतना ही अच्छा मूली का साइज़ होगा। जितनी भी मिट्टी के नीचे बनने वाली vegetables हैं उसमें यही रूल होता है कि जितनी मिट्टी हल्की होगी उतना ज़्यादा जो सब्ज़ी है मिट्टी के अंदर वो बढ़ पाएगी, उतना ज़्यादा वॉल्यूम ले पाएगी। तो बिल्कुल आपको हल्की मिट्टी तैयार करनी है। और जो चावल गेहूँ के कट्टे आते हैं या ग्रो बैग्स हैं उनमें भी आप मूली लगा सकते हैं, क्योंकि उनमें गहराई होती है। तो 10-11 इंच की गहराई वाला कंटेनर आप मूली के लिए लीजिए। और देखिए मैं कितने सारे बीज डाल रही हूँ, क्योंकि सारे बीज निकलते नहीं हैं। और जब बीज अंकुरित हो जाएंगे तो उसके बाद मैं हेल्दी कुछ प्लांट्स रख करके और बाकी के सारे हटा दूंगी। तो इस साइज़ के कंटेनर में मैं करीब 12 से 15 मूली के पौधे रखूँगी और बाकी के सारे हटा दूँगी। तो जब थोड़े थोड़े ना दो दो तीन तीन इंच के जब इसके पौधे हो जाएंगे उसके बाद हम हेल्दी प्लांट्स रख करके और बाकी के निकाल देंगे। तो बस बहुत ज़्यादा गहरा मूली को नहीं दबाना है, क्योंकि छोटे छोटे बीज हैं, नहीं तो फिर बाद में इन्हें निकलने में दिक्कत होगी। और इसके बाद हम अच्छे से वाटरिंग कर देंगे।
तो चलिए, मटर और मूली की सीडलिंग तो हो गई है और इसके आगे मैं जुकीनी लगाने वाली हूँ। फ्रेंच बीन्स भी मैं एक बार ट्राई करूँगी। मैं पहले भी दो बार लगा चुकी हूँ और एक बार भी मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट मिले नहीं है, लेकिन मैं एक बार और ट्राई करूँगी। और कुछ मैं टमाटर के पौधे भी लगाऊँगी और क्या-क्या लगाऊँगी आगे वीडियोज़ में मैं आपके साथ लगातार शेयर करती रहूँगी। और ये जो सब्जियाँ मैं लगाती जा रही हूँ इनकी अपडेट्स भी मैं आपको आने वाले वीडियोज़ में देती रहूँगी और टाइम टू टाइम मैं क्या-क्या फर्टिलाइज़र डालूँगी वो भी शेयर करूँगी, तो बने रहिएगा मेरे साथ। और यहाँ पर देखिए ये कुछ टमाटर के पौधे बचे हुए हैं, ये बच गए हैं बंदरों से क्योंकि जब बंदर आए थे तो ये पौधे छोटे थे और, और अब इनमें फ्लावरिंग शुरू हो रही है। तो बस जब टमाटर लगेंगे तो एक बार और तो उनका आना होगा ही, इसीलिए बस अब मुझे टमाटर लगाने का इतना मन नहीं है। अगर मैं बंदरों से बचा पाऊँगी, उन्हें कुछ ढकने की का इंतज़ाम कर पाऊँगी तो ही मैं एक दो containers में लगाने वाली हूँ टमाटर, नहीं तो मैं नहीं लगाऊँगी। और इन बंदरों की वजह से ही मैं इस बार गोभी भी नहीं लगा रही हूँ। तो बस चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you.